हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पर। I welcome you all to study point. और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं रीजनिंग के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइव क्वेश्चन। देखिए, रीजनिंग की सीरीज़ चल रही है, सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए ये नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसमें मैं टोटल फाइव क्वेश्चन को डिस्कस करूंगी और कुछ महत्वपूर्ण ट्रिक भी आपसे बताऊंगी। तो चलिए हम लोग अपने आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। रीजनिंग, मैथ्स, जीके, साइंस सभी की प्लेलिस्ट बनी हुई है, करंट अफेयर की भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप उन वीडियोस को ज़रूर देखें क्योंकि उनमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया गया है। अगर आप चाहें तो मैथ्स रीजनिंग के लिए अलग चैनल क्रिएट किया गया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख रहे हैं, कौन सा विकल्प उत्तर उपलब्ध कराता है। ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ है पहला two plus two is equal to eight, two plus three is equal to ten, three plus four is equal to twenty one. तो आपको बताना है कि थ्री प्लस फाइव क्या होगा। ठीक है, पहले आपको यहाँ पे पैटर्न को पता करना है अच्छे से। देखिए यहाँ पे मैं आपको क्वेश्चन समझा रही हूँ इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा, बट जब आपको समझ में आ जाएगा तो उसको आप जल्दी से जल्दी सॉल्व कर लेंगे। पहला दिया हुआ है two plus two is equal to eight. यहाँ पे आपको बताना है कि ये एट आया कैसे है। सबसे पहले अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे टू प्लस टू एट है, तो अगर हम टू प्लस टू को प्लस करते हैं तो आएगा चार। ठीक है, बट चार तो है नहीं, यहाँ पे है आठ, तो अब चार को आप दो से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई। ठीक है, फोर को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा एट। ठीक है, अब हमें देखना है कि ये पैटर्न क्या नेक्स्ट में भी फॉलो हो रहा है कि नहीं। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, two plus three is equal to ten. ठीक है, तो पहले हम लोग टू प्लस थ्री को क्या करेंगे, प्लस, यहाँ पे आएगा पाँच, फिर पाँच को दो से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, तो आ जाएगा हमारा फाइव टू ज़ा टेन। ठीक है, ये भी पैटर्न यहाँ पे फॉलो हो रहा है। अब इसी तरह हम लोग चेक करेंगे नेक्स्ट वाले में। नेक्स्ट वाले में दिया है three plus four is equal to twenty one. ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग थ्री प्लस फोर को करेंगे प्लस, आएगा सात, फिर सात को तीन से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई, तो आ जाएगा ट्वेंटी वन। ठीक है, तो यही पैटर्न हमारा फॉलो हो रहा है कि आपस में प्लस करके पहले वाले डिजिट से मल्टीप्लाई कर देना है, यानी कि three plus five is equal to यहाँ पे क्या आएगा, यानी कि पाँच प्लस तीन को हम लोग क्या करेंगे, पाँच प्लस तीन को हम लोग प्लस करेंगे तो आठ आएगा, और आठ को तीन से हम लोग कर देंगे मल्टीप्लाई, तो आठ को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो चौबीस आएगा, जो कि हमारा ऑप्शन सी में साफ साफ दिख रहा है। क्या किया गया है, बस डिजिट को आपस में प्लस करके पहले वाले डिजिट से मल्टीप्लाई कर देना है। डिजिट को आपस में प्लस करके जो आंसर आएगा उसको पहले वाले डिजिट से प्लस कर देना है। यहाँ पे भी यही किया गया है। ठीक है, आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा correct answer. Three plus five is equal to तीन प्लस पाँच आठ आया, आठ को तीन से गुणा किया तो चौबीस आया। ठीक है, वीडियो को आप लोग लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा अगर क्वेश्चन आपके लिए हेल्पफुल हो तो। अगर आपको अच्छे से क्वेश्चन को समझ में आ गया हो तो इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त पद ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे दिया है डिजिट नंबर है, यहाँ पे है, यहाँ पे, यहाँ पे नहीं है, यही आपको पता करना है। और आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो हमको सबसे पहले देखना है कि क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है। तो हमने यहाँ पे देखा कि अगर नौ को हम लोग दो से गुणा करके माइनस एक कर देते हैं तो हमारा सत्रह आ जाता है। कैसे? नौ को दो से गुणा किया तो अट्ठारह आया, अट्ठारह में से एक माइनस किया तो सत्रह आ गया। अब हमें देखना कि ये पैटर्न क्या आगे फॉलो हो रहा है कि नहीं। ठीक है, क्या किया था हमने, सत्रह में हम लोग दो से गुणा करके माइनस एक कर देंगे तो सत्रह दूनी चौंतीस होता है, चौंतीस में से एक माइनस कर देंगे तो तैंतीस आएगा, जो कि हमारा यहाँ पे दिख रहा है। अब इसी तरह हम लोग नेक्स्ट में भी करेंगे, यानी कि तैंतीस में दो से मल्टीप्लाई करके एक माइनस कर देंगे। तैंतीस में अगर हम दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आता है सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स में से माइनस वन कर देते हैं तो हमारा आ जाएगा सिक्सटी फाइव, जो कि हमारा ऑप्शन डी में साफ साफ दिख रहा है। ठीक है, कुछ नहीं करना है, सिंपल है। दो से मल्टीप्लाई माइनस वन, दो से मल्टीप्लाई माइनस वन, दो से मल्टीप्लाई फिर माइनस वन। ठीक है, आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। देखिए इस तरह के कई क्वेश्चन मैंने जो सीरीज चल रही है उसमें कई बार इस तरह के क्वेश्चन को डिस्कस भी किया है, तो आप उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इससे एक क्वेश्चन तो ज़रूर पूछा जाता है। क्वेश्चन है नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बनाना है आपको। ठीक है, सबसे पहले आपको देखना है क्या दिया हुआ है। दिया है राज्य, देश, शहर, इन तीनों का आपस में रिलेशनशिप क्या है ये हमको सबसे पहले समझना होगा। ठीक है, क्या है राज्य, देश, शहर। आपको पता है कि राज्य के अंदर क्या आता है, शहर आता है। ठीक है, मगर राज्य किस में आता है, ये देश में आता है। ठीक है, तो सबसे छोटा है हमारा शहर, उसके बाद राज्य, उसके बाद देश। फिर से समझिए क्या दिया हुआ है, राज्य, देश और शहर। ठीक है, देश के अंदर आता है राज्य और राज्य के अंदर आता है शहर। तो ये हमारा कैसा दिख रहा है, ऑप्शन ए में साफ साफ दिख रहा है। इस तरह के क्वेश्चन बहुत ही आसान होते हैं, बस आपको देखना होता है कि जो यहाँ पे दिया हुआ है शब्द ये किस तरह का एक दूसरे से रिलेशन या संबंध दिखाते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ यदि छप्पन इंटू ग्यारह नौ, सैंतीस इंटू तेरह छः, बयालीस इंटू बारह इक्वल्स टू तीन, तो सतासी इंटू सतहत्तर का मान आपको बताना है। आपके सामने चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। सबसे पहले क्या करना है आपको, ध्यान से देखिए क्या दिया है, छप्पन इंटू इलेवन। ठीक है, तो यहाँ पे नौ कैसे आया, तो यहाँ पे दिया हुआ है छप्पन into eleven is equal to नौ। ये आया कैसे? सबसे पहले हम लोग पाँच और छः को आपस में प्लस कर देते हैं, ये ये आया ग्यारह, और एक और एक को आपस में प्लस कर देते हैं, ये आया दो, और फिर ग्यारह में से दो को घटा देते हैं तो ये आएगा नाइन। ठीक है, क्या किया गया है सिर्फ समझिए, छप्पन इंटू ग्यारह दिया हुआ है, नौ लाना है, तो पाँच और छः को आपस में प्लस कर देंगे ग्यारह, एक और एक को आपस में प्लस कर देंगे दो, फिर आपस में इनको हम लोग घटा देंगे तो नौ आ जाएगा। यही हमें देखना है क्या नेक्स्ट में ऐसा हो रहा है या नहीं। तो दिया है थर्टी सेवन इंटू तेरह, ठीक है, बराबर छः। ठीक है, तो तीन और सात को आपस में प्लस कर देंगे तो आएगा दस, एक और तीन को आपस में प्लस कर देंगे तो आएगा चार, और दस में से चार माइनस कर देंगे तो आएगा छः। साफ साफ हो रहा है हमारा। नेक्स्ट दिया है इसी तरह हमारा, चेक करेंगे, बयालीस गुणे बारह इज इक्वल टू तीन। ठीक है, क्या है, बयालीस गुणे बारह इज इक्वल टू तीन। तो यहाँ पे बयालीस और दो को, मतलब बयालीस में चार और दो है, इसको प्लस कर देंगे तो आएगा छः, एक और दो को आपस में प्लस कर देंगे तो आएगा तीन, और इसमें से हम लोग आपस में माइनस कर देंगे तो आएगा तीन। ठीक है, इसी तरह हम लोग नेक्स्ट में भी ये चेक करेंगे। क्या दिया हुआ है ध्यान से देखिएगा, eighty seven into seventy seven और यहाँ पे है क्वेश्चन मार्क। तो हमने क्या किया है, सबसे पहले मैंने आपको बताया कि आपस में डिजिट को प्लस कर देना है, तो आठ और सात को प्लस करेंगे पंद्रह, और इसको भी हमें आपस में प्लस कर देना, सात और सात तो करेंगे चौदह, फिर इसको कर देना माइनस, माइनस करने पर आएगा एक, तो जो कि हमारा ऑप्शन ए में दिख रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा सही आंसर। क्या किया मैंने, डिजिट को आपस में प्लस करके माइनस कर दिया है फिर दोनों को आपस में। ठीक है, एट्टी सेवन गुणे सेवेंटी सेवन। ठीक है, आठ और सात को प्लस किया पंद्रह, सात और सात को प्लस किया चौदह, माइनस किया इन दोनों को आपस में एक, जो कि ऑप्शन ए में साफ साफ दिख रहा है। होप ये क्वेश्चन भी आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से खाली स्थान भरें। क्या दिया हुआ है, dash A B dash B dash B C dash C A dash. इस तरह का क्वेश्चन करने के लिए हमें सबसे पहले कर, करना क्या होता है ये आपको समझ में आना चाहिए पहले। ठीक है, देखिए इस तरह के क्वेश्चन करने के लिए सबसे पहले हमें देखना होता है कि कितने अक्षर दिए हुए हैं, जो खाली स्थान है उसको लेकर के एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। ठीक है, बारह है तो इसको हम लोग तोड़ लेंगे, ग्रुप में डिवाइड कर लेंगे। ठीक है, अगर यहाँ पे सोलह होता, ठीक है, तो चार चार का ग्रुप बनता, यहाँ पे बारह है तो हम लोग किसका ग्रुप बनाएंगे, तीन तीन का ग्रुप बनाएंगे। ठीक है, तीन तीन का ग्रुप बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। ठीक है, हमें यहाँ पे फिल करना है एक दो तीन चार पाँच। ठीक है, तो हम लोग ग्रुप बनाएंगे तीन तीन का, तो यहाँ पे एक ग्रुप बना, फिर यहाँ पे एक ग्रुप बना, फिर यहाँ पे एक ग्रुप बना, फिर यहाँ पे एक ग्रुप बना। फिर से देखते हैं हम लोग, एक, दो, तीन और एक ये चार। अब हमें देखना है कि क्या यहाँ पे फिल होगा। तो यहाँ पे है ए बी, तो क्या नहीं है, सी नहीं है, ठीक है। एक सेकेंड, एक, दो, तीन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या नहीं है ये देखते हैं, यहाँ पे सी नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग देखते हैं क्या है, डैश है, बी है और फिर क्या है, डैश है। तो बी के बाद बी तो आएगा नहीं, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ए करेंगे, बी और सी करेंगे, ठीक है। फिर क्या होगा, यहाँ पे बी सी, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ए, बी सी ए। फिर यहाँ पे क्या होगा, नेक्स्ट वाला सी ए बी, ठीक है, सी ए बी, तीन तीन अक्षर का पेयर बन रहा है। पहले में है सी ए बी, दूसरे में है ए बी सी, तीसरे में है आपका बी सी ए, फिर क्या है सी ए बी। और ये हमारा किस ऑप्शन में दिख रहा है आप देख सकते हैं, पहले सी हमने फिल किया, फिर ए फिल किया, फिर सी फिल किया, फिर ए फिल किया, फिर बी फिल किया, जो कि हमारा ऑप्शन सी में साफ-साफ दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा, देखिए पहले सी ए बी हुआ, फिर ए बी सी हुआ, फिर बी सी ए हुआ, फिर सी ए बी हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे हमने आज बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइव क्वेश्चन को डिस्कस किया, जो कि आपके आने वाले exam के लिए इंपॉर्टेंट है। आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching, thank you.